नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
राज्य कर्मियों को पुरानी पेंशन की सौगात 15 अगस्त तक, सीएम Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि राज्य कर्मियों को 15 अगस्त तक पुरानी पेंशन की सौगात दी जाएगी। उन्होंने यह ऐलान रविवार को मोराबादी के फुटबॉल स्टेडियम में आयोजित पेंशन जयघोष महासम्मेलन में की। सम्मेलन में बड़ी संख्या में Jharkhand सहित यूपी, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, बिहार, हिमाचल प्रदेश, उड़ीसा व मध्य प्रदेश समेत अन्य राज्यों में ओल्ड पेंशन स्कीम की मांग कर रहे कर्मचारी संगठनों के प्रतिनिधि मौजूद रहे। सीएम Hemant ने कहा कि उनकी सरकार की पहली प्राथमिकता सरकारी कर्मियों और आम लोगों को सामाजिक सुरक्षा की गारंटी देना है। इसलिए सरोजन पेंशन योजना के तहत हर विधवा, बुजुर्ग, दिव्यांग, एकल महिला को घर से ढूंढ ढूंढ कर पेंशन दी जा रही है। मुख्यमंत्री ने कहा कि Jharkhand सरकार सभी वर्गों के सामाजिक सुरक्षा के प्रति संवेदनशील है। शिल्पी नेहा तिर्की ने जीता मांडर उपचुनाव। मांडर विधानसभा उपचुनाव में कांग्रेस की प्रत्याशी शिल्पी नेहा तिर्की के विजयी के साथ Jharkhand विधानसभा में पार्टी के महिला विधायकों की संख्या पाँच हो गई है। वहीं गठबंधन प्रत्याशी शिल्पी के विजयी के साथ विधानसभा में महिला विधायकों की कुल संख्या ग्यारह हो गई है। इसमें कांग्रेस की पाँच, जेएमएम और बीजेपी की तीन तीन महिला विधायक हैं। बता दें, कांग्रेस के पूर्व विधायक बंधु तिर्की के पुत्री शिल्पी नेहा तिर्की ने मांडर विधानसभा उपचुनाव में बीजेपी प्रत्याशी गंगोत्री कुजूर को तेईस हजार पाँच सौ सत्रह वोट से पराजित किया है। प्रदेश में फास्ट ट्रैक से होगी छियासी हजार शिक्षकों की भर्ती। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि Jharkhand में फास्ट ट्रैक से छियासी हजार शिक्षकों की नियुक्ति होगी। शिक्षा देने के लिए शिक्षक जरूरी हैं। छब्बीस हजार पदों पर तत्काल शिक्षकों की नियुक्ति होगी, जबकि साठ हजार पदों के सृजन की प्रक्रिया पूरी होते ही बहाली शुरू होगी। बता दें, शिक्षा मंत्री ने कहा कि वे Jharkhand के हित में आदेशपाल के रूप में काम कर रहे हैं, मालिक के रूप में काम नहीं कर रहे। वे अधिकारी, पुलिस, निजी स्कूल के प्रधानाध्यापक, मीडिया कर्मियों से अपील करते हैं कि वे भी किसी न किसी स्कूल में एक घंटी क्लास ले, बच्चों के बीच अपने अनुभवों को साझा करें। बता दें, बोकारो के एसपी चंदन झा, डीएसपी विकास श्रीवास्तव समेत अन्य थानेदार भी स्कूलों में क्लास ले रहे हैं। मांडर जीतकर हेमंत सोरेन से मिली शिल्पी नेहा तिर्की। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मांडर विधानसभा उपचुनाव में गठबंधन के उम्मीदवार शिल्पी नेहा तिर्की की जीत पर खुशी जाहिर की है। उन्होंने कहा, आज फिर झारखंडी और झारखंडियत की जीत हुई है। धन बल, झूठ, छल, अहंकार और शोषण की राजनीति को चौथे उपचुनाव में मांडर की जनता ने चारों खाने चित कर दिया।
गठबंधन की युवा उम्मीदवार शिल्पी नेहा तिर्की को अनेकों अनेक बधाई। सभी मांडर वासियों को धन्यवाद और जोहार। इधर मांडर उपचुनाव में जीत हासिल करने के बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से नवनिर्वाचित विधायक शिल्पी नेहा तिर्की मुलाकात करने पहुँची। उनके साथ कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर और कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की भी सीएम से मिले और जीत की बधाई दी। अग्निपथ योजना के तहत वायुसेना को छप्पन हजार से अधिक मिले आवेदन। भारतीय वायुसेना को अग्निपथ भर्ती योजना के तहत रविवार तक छप्पन हजार नौ सौ साठ आवेदन प्राप्त हुए हैं। इस योजना के लिए पंजीकरण प्रक्रिया इसके खिलाफ कई राज्यों में हिंसक विरोध प्रदर्शन के एक हफ्ते बाद शुक्रवार को शुरू हुई थी। बता दें, वायुसेना ने रविवार को ट्वीट किया कि छप्पन हजार नौ सौ साठ यह अग्निपथ भर्ती आवेदन प्रक्रिया के जवाब में वेबसाइट पर भविष्य के अग्निपथ से अब तक प्राप्त आवेदनों की कुल संख्या है। बता दें, पंजीकरण 5 जुलाई को बंद हो जाएगा। Jharkhand बोर्ड बारहवीं आर्ट्स कॉमर्स रिजल्ट आज। Jharkhand बोर्ड के द्वारा बारहवीं के कॉमर्स और आर्ट्स स्ट्रीम के रिजल्ट जारी होने की उल्टी गिनती शुरू हो गई है। बता दें, मीडिया रिपोर्ट की माने तो 27 जून को आर्ट्स और कॉमर्स का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। रिजल्ट की घोषणा शिक्षा मंत्री प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से कर सकते हैं। हालाँकि Jharkhand बोर्ड के द्वारा अभी तो कोई आधिकारिक घोषणा नहीं की गई है। Jharkhand में तेजी से बढ़ रहा कोरोना, एक की मौत। Jharkhand में कोरोना के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। यहां शनिवार को तिरपन नए संक्रमित की पहचान होने के बाद एक्टिव केस की संख्या बढ़कर 220 हो गई। इस तरह तेरह दिनों में एक्टिव केस की संख्या बढ़कर चार गुना से अधिक हो गई है। बता दें, राज्य में 12 जून को ऐसे संक्रमितों की संख्या बावन ही थी। शनिवार को सबसे अधिक देवघर में 20, रांची में 16, पूर्वी सिंहभूम में 10, हजारीबाग में 4, पलामू, गढ़वा और धनबाद में एक एक संक्रमित की पहचान हुई है। वहीं जमशेदपुर में एक मरीज की मौत भी हुई है। ग्रामीण डाक सेवक के रिजल्ट में गड़बड़ी, अभ्यर्थियों को 100 प्रतिशत अंक। डाक विभाग की ओर से ग्रामीण डाक सेवक पद के लिए हुई प्रतिनियुक्ति परीक्षा के रिजल्ट में 28 अभ्यर्थियों को 100 फीसदी अंक मिले हैं। इससे रिजल्ट पर सवाल उठने लगे हैं। बता दें, 20 जून को जारी रिजल्ट में Jharkhand के 608 अभ्यर्थी सफल हुए हैं। सफल अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्र की जांच 5 जुलाई से शुरू होगी। रिजल्ट में सफल सभी अभ्यर्थियों को अंठानवे से लेकर 100 फीसदी तक अंक दिए गए हैं। रिजल्ट जारी होने के बाद से इसमें गड़बड़ी की आशंका जताई जा रही है। कई अभ्यर्थी तो रिजल्ट के खिलाफ कोर्ट में चुनौती देने की तैयारी में हैं। मालूम हो कि ग्रामीण डाक सेवकों की सीधी नियुक्ति मैट्रिक के प्रमाण पत्र के आधार पर होती है।
रांची एयरपोर्ट पर विंटर शेड्यूल अक्टूबर के प्रथम सप्ताह में। रांची के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर आने जाने वाले विमानों का विंटर शेड्यूल बनाने का काम शुरू हो गया है। फिलहाल देश के सभी एयरपोर्टों से विमानों के परिचालन की स्थिति का जायजा लिया जा रहा है। यह भी पता लगाया जा रहा है कि कौन कौन सी जगहों के लिए नए विमान सेवा शुरू करने की बात हो रही है। इन मुद्दों पर विचार करने के बाद विंटर शेड्यूल तैयार किया जाएगा। शिक्षकों के स्थानांतरण के लिए फरवरी से लिया जाएगा आवेदन। राज्य में शिक्षकों के स्थानांतरण के लिए फरवरी से आवेदन लेने की तैयारी है। इससे पूर्व स्थानांतरण को लेकर आवश्यक प्रक्रिया पूरी की जाएगी। शिक्षक स्थानांतरण नियमावली 2019 में संशोधन के बाद अब शिक्षा विभाग स्थानांतरण को लेकर निर्देश जारी करेगा। शिक्षकों के स्थानांतरण की प्रक्रिया जून जुलाई में पूरी होगी। शिक्षकों के सामान्य स्थानांतरण की प्रक्रिया अगले वर्ष जून में पूरी होगी। वहीं सामान्य स्थानांतरण जिला स्थापना समिति के निर्णय के बाद पूरी होगी। वहीं अंतर जिला स्थानांतरण के संबंध में जिलों को दिए गए अनुशंसा पर जून जुलाई में निर्णय लिया जाएगा। लोहरदगा चैम्बर का चुनाव 7 अगस्त को 5 जुलाई से चुनावी प्रक्रिया शुरू। Lohardaga chamber of commerce and industries का चुनाव आगामी 7 अगस्त को होगा। इसका फैसला चैम्बर ऑफ कॉमर्स के चुनाव कार्यालय में चुनाव पदाधिकारी कमल प्रसाद केसरी की अध्यक्षता में हुई बैठक में लिया गया। बैठक में सर्वसम्मति से निर्णय लिया गया कि चैम्बर के नए सदस्यों की सूची आने में हुई विलंब और नवीनीकरण शुल्क समय पर जमा नहीं होने के कारण चुनाव की तिथि को 30 जून से बढ़ाकर 7 अगस्त कर दिया गया, ताकि निर्धारित तिथि पर चैम्बर का निष्पक्ष चुनाव कराया जा सके। स्वास्थ्य शिविर में हेमंत का फोटो नहीं देख भड़के बन्ना गुप्ता। हेमंत सोरेन सरकार के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता नाराज हो गए हैं। वह गुस्से से लाल हो गए हैं। बता दें, स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने खूंटी में आयोजित मेगा स्वास्थ्य शिविर का बहिष्कार कर दिया है। वे खूंटी पहुंचकर भी इस कार्यक्रम में शामिल नहीं हुए और सर्किट हाउस से ही वापस लौट आए। उन्होंने आरोप लगाया कि उक्त कार्यक्रम में न तो मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को बुलाया गया और न ही मंच पर उनकी तस्वीर लगाई गई। उन्होंने कहा कि पूरा कार्यक्रम भाजपामय कर दिया गया है। रामगढ़ के कुआँ में गिरा जंगली हाथी। Jharkhand के रामगढ़ जिले के गोला थाना क्षेत्र में इस समय जंगली हाथियों ने उत्पात मचा रखा है। बड़ी संख्या में हाथियों का झुंड इलाके में विचरण कर रहा है। जान माल के नुकसान को लेकर लोग डरे हुए हैं, सतर्क भी हैं। हर साल यहाँ हाथियों का झुंड आता है और बड़े पैमाने पर तबाही मचाता है। बता दें, कई लोगों की जान भी चली जाती है। वन विभाग इन्हें खदेड़ने की नाकाम कोशिश भी करता रहा है। हाथियों के उत्पात से जो बच गए खुद को यहाँ भाग्यशाली मानते हैं। बहरहाल इलाके में पहुँचे एक हाथियों के झुंड के साथ हादसे हो गया। हुलहू गाँव में शनिवार की देर रात को एक जंगली हाथी कुएँ में गिर गया। हुआ यह कि हाथियों का दल मकई और भिंडी के खेत से होकर गुजर रहा था। रात का समय था, करीब अढ़ाई बजे एक हाथी कुएँ में गिर गया।
छोटे मियां इरफान अंसारी हेमंत सरकार पर निकाला गुस्सा। Jharkhand के जामताड़ा विधानसभा क्षेत्र से कांग्रेस के विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी आए दिन सुर्खियों में रहते हैं। कभी हेमंत सोरेन सरकार के लिए भाजपा से लोहा लेते नजर आते हैं तो कभी अपनी ही पार्टी के मंत्रियों पर भड़ास निकालते दिखते हैं। बता दें, हर सवाल पर खुलकर अपनी बात कहने वाले इरफान अंसारी एक बार फिर नाराज हो गए। उनका पारा सातवें आसमान पर पहुँच गया। गुस्से में अपने ही हेमंत सरकार को कोस रहे हैं। उनका आरोप है कि इस बार Jharkhand के हज यात्रियों की खैरियत पूछने वाला कोई नहीं है। गढ़वा में अंधविश्वास में बहन की चढ़ाई बलि। Jharkhand के गढ़वा जिला अंतर्गत श्री बंशीधर नगर थाना क्षेत्र के जंगीपुर उरांव टोला में मानवता को शर्मसार कर दिल दहलाने वाली एक घटना प्रकाश में आई है। बता दें, जंगीपुर उरांव टोला निवासी मुन्ना उरांव की 26 वर्षीय पत्नी गुड़िया देवी को भूत प्रेत के चक्कर में उनकी सगी बहन ललिता देवी और बहनोई दिनेश उरांव ने पति, सास, देवर और देवरानी के सामने बलि चढ़ा दी। तंत्र मंत्र के दौरान गुड़िया देवी की सबसे पहले जीभ काटी गई। इसके बाद प्राइवेट पार्ट के जरिए उसकी यूट्रेस और आंत भी बाहर निकाल ली गई। तड़प तड़प कर गुड़िया देवी ने दम तोड़ दिया। मांडर उपचुनाव में हार पर गंगोत्री कुजूर बोली। मांडर उपचुनाव के नतीजे सामने आ चुके हैं। कांग्रेस प्रत्याशी शिल्पी नेहा तिर्की ने भारी मतों से जीत दर्ज कराई है। इसी के साथ उन्होंने पिता की सीट बचा ली। बता दें, बीजेपी प्रत्याशी गंगोत्री कुजूर ने हार स्वीकार करते हुए कहा कि इस हार की जिम्मेदारी मैं खुद लेती हूं। हालाँकि उन्होंने कहा कि अगर उम्मीदवार की घोषणा पहले हो गई होती तो परिणाम कुछ और होता। आगे संगठन के लिए काम करती रहूंगी। मिड डे मील के बारे में पूछना छात्रों को पड़ा महंगा। Jharkhand के गढ़वा जिले से एक हैरान करने वाला मामला सामने आया है। दरअसल इस जिले में छात्रों को मिड डे मील के बारे में सवाल पूछना महंगा पड़ गया है। बता दें, मिड डे मील को लेकर सवाल पूछने पर स्कूल के प्रिंसिपल को इतना गुस्सा आया कि उसने एक छात्र को बुरी तरह से पिटाई कर दी, जिससे छात्र बेहोश हो गया। दरअसल यह पूरा मामला मेराल प्रखंड के उत्क्रमित उच्च विद्यालय बाना का है, जहां स्कूल के प्रधानाध्यापक बबन दास का एक अमानवीय कृत्य सामने आया है। गढ़वा के साठ हजार किसानों को मिलेगा केसीसी लोन। Jharkhand के गढ़वा जिले के किसान हेमंत सोरेन सरकार के एक निर्णय से काफ़ी खुश हैं, क्योंकि अब किसानों को खेती करने में कोई समस्या उत्पन्न नहीं होने वाली है। दरअसल सरकार ने गढ़वा के साठ हजार किसानों को केसीसी लोन देने का लक्ष्य रखा है। वहीं अब तक Jharkhand के गढ़वा जिले के चालीस हजार किसानों ने केसीसी लोन के लिए आवेदन दिया है, जिसमें से दस हजार किसानों को सतासी करोड़ रुपए की राशि बांट भी दी गई है। बता दें, Jharkhand का गढ़वा जिला एक कृषि प्रधान जिला है। यहाँ आमदनी का एकमात्र जरिया कृषि है।
हुल दिवस को लेकर पदयात्रियों का जत्था dumka के लिए रवाना। संताल हुल की एक सौ सड़सठवीं वर्षगांठ पर साहेबगंज के भोगनाडीह में होने वाले आयोजन में भागीदारी सुनिश्चित करने तथा हुल के अमर नायकों को श्रद्धा सुमन अर्पित करने के लिए dumka से पदयात्रा की शुरुआत की गई। गोटा भारत, सिद्धो कानो हुल वैसी और अन्य सहयोगी संस्थाओं ने हुल दिवस को लेकर पदयात्रा का शुभारंभ पोखरा चौक में सिद्धो कानो की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर किया। राष्ट्रपति चुनाव, द्रौपदी मुर्मू या यशवंत सिन्हा बीच का रास्ता देख रहे सीएम हेमंत। राष्ट्रपति चुनाव में समर्थन के लिए भले ही सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा में आरजेडी प्रत्याशी द्रौपदी मुर्मू का पलड़ा भारी है, लेकिन इसका आधिकारिक ऐलान करने को लेकर पार्टी असमंजस की स्थिति में है। यही कारण है कि शनिवार को यहाँ हुई विधायकों समेत वरीय नेताओं की बैठक में कोई फैसला नहीं हुआ। झामुमो की सूत्रों के मुकाबले मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का दिल्ली दौरा निर्णय लेने के लिहाज से महत्वपूर्ण होगा। अब तक मिली जानकारी के अनुसार हेमंत सोरेन सोमवार को दिल्ली का रुख कर सकते हैं। तैयारी केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी से मुलाकात की है। दुगुना पैसा करने वाले ठग ने उड़ा लिए 33 लाख रुपए। हजारीबाग के आर्मी अधिकारी से 33 लाख रुपए की ठगी के मामले में दर्ज प्राथमिकी के छह साल के बाद एक आरोपित गिरफ्तार किया गया है। बता दें, अपराध अनुसंधान विभाग के अधीन संचालित साइबर अपराध थाने की पुलिस ने उसे पकड़ा है। गिरफ्तार आरोपित आलोक कुमार है, जो मूल रूप से बिहार के वैशाली जिले के महुआ थाना क्षेत्र के अख्तियारपुर का रहने वाला है। उसके पास से पुलिस ने घटना के प्रयुक्त मोबाइल, दो सिम कार्ड, एक आधार कार्ड व एक पैन कार्ड भी बरामद किया है। गिरफ्तार आरोपी से पूछताछ जारी है। अग्निपथ योजना का पुरजोर विरोध करेगी कांग्रेस। Jharkhand के सभी विधानसभा क्षेत्र में कांग्रेस के नेता एवं कार्यकर्ता केंद्र सरकार की अग्निपथ योजना का विरोध करेंगे। इसके लिए सोमवार की तिथि तय की गई है। राष्ट्रीय प्रवक्ता आंसुल अभिजीत ने रांची स्थित प्रदेश कांग्रेस मुख्यालय में यह जानकारी दी है। इस दौरान उन्होंने केंद्र सरकार को सभी मोर्चा पर विफल रहने का आरोप लगाया है। मौके पर प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर भी मौजूद थे। अनुबंध सहायक प्राध्यापक संघ की बैठक। Jharkhand सहायक प्राध्यापक अनुबंध संघ की बैठक रविवार को हुई। इसमें रांची विश्वविद्यालय, कोन्हान विश्वविद्यालय, विनोबा भावे विश्वविद्यालय, बीबीएमकेयू व एसकेएमयू से इकहत्तर शिक्षकों ने हिस्सा लिया। बैठक में निर्णय लिया गया कि राज्य के सभी विश्वविद्यालय में कार्यरत घंटी आधारित अनुबंध सहायक प्राध्यापकों के नियमितीकरण के लिए स्टैच्यू निर्माण करने व हटाए गए शिक्षकों की सेवा बरकरार करने के लिए मुख्यमंत्री से 6 जुलाई तक निर्णायक वार्ता की जाएगी। वार्ता असफल होने पर डेरा डालो कार्यक्रम किया जाएगा। बैठक में संघ के प्रदेश अध्यक्ष मौजूद थे।
सीएम हेमंत आज जाएंगे दिल्ली। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन दिल्ली जाने वाले हैं। राष्ट्रपति चुनाव को देखते हुए यह दौरा महत्वपूर्ण माना जा रहा है। बता दें 12 बजे वो दिल्ली के लिए रवाना होंगे। बता दें कि अब तक जेएमएम ने राष्ट्रपति चुनाव को लेकर स्टैंड साफ नहीं किया है। एनडीए या यूपीए प्रत्याशी किनको समर्थन देना है, इस पर निर्णय नहीं लिया जा सका है। गौरतलब है कि जेएमएम ने राष्ट्रपति चुनाव को लेकर गत शनिवार को अहम बैठक बुलाई थी। पार्टी अध्यक्ष शिबू सोरेन की अध्यक्षता में यह बैठक हुई, जिसमें सभी विधायक और सांसद मौजूद रहे। बेतला नेशनल पार्क में पर्यटक अब देख सकेंगे बाघ। लातेहार और पलामू में अवस्थित बेतला नेशनल पार्क आने वाले पर्यटकों को अब बाघ देखने की गारंटी होगी। पीटीआर प्रबंधन द्वारा इस साल के अंत तक टाइगर सफारी की शुरुआत कर दी जाएगी। इसकी प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। पीटीआर द्वारा इस Betla national tiger conservation authority को प्रस्ताव भेजा जाएगा। इसकी स्वीकृति जल्द मिलने की संभावना है। इसको लेकर पीटीआर के बेहतरी के लिए चयनित विशेषज्ञों की टीम बेतला के दौर पर है। जानकारी देते हुए पीटीआर के डिप्टी डायरेक्टर कुमार आशीष ने बताया कि टाइगर सफारी के एक बाघ और दो बाघिन को बेतला नेशनल पार्क के 50 हेक्टेयर के घेराबंद जंगल में छोड़ा जाएगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें Jharkhandi news फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूले।